prahar times की न्यूज़ देखने के लिए फेसबुक पर लाइक करें, यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। मैं इस्लामुद्दीन खान और आप देख रहे हैं प्रहार टाइम्स। Daighar police station ने जब्त की गई दो पहिया वाहनों की नीलामी की तैयारी अब शुरू कर दी है। Daighar police station के सहायक पुलिस निरीक्षक गुल अफरोज मुजावर ने बताया है कि दो पहिया गाड़ियां करीब तीस गाड़ियां जब्त की गई थी, जिनमें से ग्यारह गाड़ियों के मालिक मिल गए हैं और उन्हें ये गाड़ियां हैंड ओवर करने की तैयारी की जा रही है। मगर वहीं बाकी बची उन्नीस दो पहिया गाड़ी के मालिकों का कुछ पता नहीं चल रहा है। Daighar police station में जब्त की गई स्कूटर बाइक की ये तस्वीरें हैं, जिनमें आप देख सकते हैं कि कुछ दो पहिया गाड़ी में नंबर प्लेट है और कुछ में नहीं है। Daighar police की तरफ से कहा गया है कि लोग अपनी गाड़ियों की पहचान करें और कानूनी कार्रवाई पूरी कर अपनी गाड़ी ले जाएं। मगर हम आपको उन उन्नीस गाड़ियों की ये लिस्ट भी दिखा रहे हैं जो Daighar police station ने जारी किया है। ये उन्हीं दो पहिया उन्नीस गाड़ियों की लिस्ट है जो आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं। Daighar police station के सहायक पुलिस निरीक्षक गुल अफरोज मुजावर ने बताया कि दो हफ्ते में दो पहिया उन्नीस गाड़ियों की नीलामी का प्रोसेस शुरू किया जाएगा। इस पूरे मामले में क्या कुछ जानकारी दी है सहायक पुलिस निरीक्षक गुल अफरोज मुजावर ने? मुजावर सर, ये जो दो पहिया वाहन है इसका पूरा मामला क्या है, क्या नीलामी का इसका प्रोसेस है और कितनी वाहन है?
तो Daighar police station के जुरिडिक्शन में टोटल तीस थर्टी मोटरसाइकिल जब्त किए थे जो लावारिस है, और कुछ के तो कुछ कुछ के तो आर टी ओ नंबर भी नहीं पता चल रहे थे। तो हमने चेसिस नंबर, इंजन नंबर और जो आर टी ओ नंबर है उसमें से आर टी ओ से जानकारी निकाल कर तीस गाड़ियों में से ग्यारह गाड़ियों के ओनर हमने ट्रेस किए हैं और उनको वो गाड़ियाँ उनके ताबे में हैंड ओवर किया है। अभी उन्नीस गाड़ियाँ बची है, पूरी कोशिश करके अभी वो अभी तक उनके ओनर ट्रेस नहीं हुए, या तो उनके आर टी ओ नंबर गलत है या चेसिस नंबर या कुछ ओनर जो है वो दिए हुए पते पर नहीं रहते। तो इसके लिए हम अभी आने वाले दो हफ्ते के बीच उसकी नीलामी की प्रोसीजर स्टार्ट करने वाले हैं। तो आप लोगों से गुजारिश है कि मुम्ब्रा और आजू बाजू के एरिया में इसकी आप पब्लिसिटी करो और जि, जिनकी भी कुछ गाड़ियाँ कुछ एक्सीडेंट की वजह से और किसी बंद पड़ने की वजह से अगर किधर लावारिस छुट्टी गई छुट्टी होगी और पुलिस स्टेशन में जमा हुई होगी तो वो अपने अपने कागजात दिखा के वापस ले सकते हैं।